Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज का वीडियो है, इसमें हम बात करेंगे iron condor की, जो कि एक बहुत प्रॉफिटेबल strategy है, बहुत सेफ strategy है। जो नए ट्रेडर होते हैं उनको मैं यही रेकमेंड करता हूं कि अगर आप Option Selling स्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप स्ट्रेटजीज के थ्रू Option Selling कीजिए। और स्टार्ट करने के लिए सबसे अच्छी जो strategy है वो है iron condor और आयरन फ्लाई, क्योंकि यहाँ पे आपका रिस्क है वो डिफाइंड रहता है एक लिमिटेड रिस्क के साथ, और आप यहाँ पे Option Selling स्टार्ट कर सकते हो। तो मुझे काफ़ी टाइम हो गया था iron condor को पे कोई वीडियो लेके आए हुए, मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट भी आ रही थी। और दूसरा, अभी जो विक्स एनवायरनमेंट बन रहा है उसमें iron condor और आयरन फ्लाई है, ये दो strategy फिट भी बैठती हैं। तो इस वजह से आज का वीडियो है ये iron condor के ऊपर है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक iron condor को किस तरह से ट्रेड कर सकते हो। और ये कहना तो खैर गलत होगा कि आपको कभी भी इसमें लॉस नहीं होगा, लेकिन अगर आपको एडजस्टमेंट आते हैं तो हाँ, मेजोरिटी ऑफ the times आप इसमें से बिना किसी लॉस के निकल सकती हो। अगर मार्केट आपके अगेंस्ट भी जाता है तो आप इसको मैनेज करके और आपके लॉस को एक काफ़ी हद तक आप उसको मिटिगेट कर सकते हो, उसको हटा सकते हो। तो रिस्क फ्री मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ आप इसको हटा सकते हो मेजोरिटी ऑफ the times. तो कैसे आपको मैनेज करना है इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि देखिए, आपने एक iron condor को ट्रेड किया है, उसके बाद मार्केट अगर आपकी प्रॉफिटेबल रेंज में रहता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा ही, लेकिन अगर आपकी प्रॉफिटेबल रेंज को तोड़ के और मार्केट ऊपर या नीचे किसी भी तरफ जाता है तो फिर वहाँ पे आपको लॉस हो सकता है। तो इस लॉस को आप किस तरह से हटा सकते हो, कैसे आप अपने iron condor को मैनेज कर सकते हो, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान के ध्यान से आप देखिए, क्योंकि एक नई चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। आज मैं आपको बताऊंगा कि एडजस्टमेंट आपको किस तरह से करने हैं एक iron condor strategy में। तो चलिए अब स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और वहाँ पर ये मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन हाँ, स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक Option Sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे जो मेरा कंटेंट है, जो मैंने कोर्सेज डाल रखे हैं, वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और समझते हैं कि एक iron condor को आप किस तरह से मैनेज कर सकते हो अगर मार्केट आपके अगेंस्ट जाता है तो। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूँ। यहाँ पे मैंने सिमुलेटर को ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देखते हैं जनवरी मंथ में, क्योंकि अभी फैब फैब चल रहा है तो फैब तो अभी सिमुलेटर में अवेलेबल होगा नहीं, तो जो पिछला मंथ है उसको लेके और मैं आपको दिखाता हूँ कि वहाँ पे मान लीजिए आप एक iron condor को ट्रेड करते हो तो वो मंथ था वो काफ़ी वोलेटाइल था, तो वहाँ पे आप किस तरह से एक iron condor को मैनेज कर सकते हो ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो मान लीजिए आपने एक जनवरी को ट्रेड लिया है और जन, जनवरी मंथ की एक्सपायरी कब थी, ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को। तो ऑप्शन चेन को मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है twenty one thousand eight hundred के आसपास, जो फिफ्टी डेल्टा है वो ट्वेंटी वन एट फिफ्टी के आसपास है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मान लीजिए दो सौ ढाई सौ पॉइंट मैं नीचे जाऊंगा और उतना ही ऊपर आके एक iron condor को यहाँ पे मान लीजिए मैं ट्रेड करता हूँ। मेरा व्यू है कि मार्केट इस रेंज में रहेगा, तो इस वजह से यहाँ पे मैं एक iron condor को ट्रेड कर रहा हूँ। तो ये एट the money का लेवल है, तो लेट से मैं नीचे आता हूँ और ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन है, ये सेल कर देता हूँ एक लोट।
ट्वेंटी वन सिक्स हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया है। इसी तरह से जो एट द मनी का लेवल है इससे ऊपर आता हूँ और 22,100 का जो कॉल ऑप्शन है ये मैंने सेल कर दिया। ठीक है, तो अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। मैंने क्या किया, 21,600 का एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया है और 22,100 का एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। अब क्या करूंगा, ये होगी एक स्ट्रैंगल, ये मैंने स्ट्रैंगल को सेल कर दिया। iron condor नहीं है अभी, ये iron condor कब बनेगी, जब मैं दोनों तरफ हेजेस को बाई करूंगा। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं 21,600 से 100 पॉइंट नीचे जाके 21,500 का एक पुट ऑप्शन बाई कर लूँगा और 22,100 का जो कॉल ऑप्शन जो मैंने सेल कर रखा है इससे 100 पॉइंट ऊपर आके और 22,200 का एक कॉल ऑप्शन बाई कर लूँगा। तो पहले पुट ऑप्शन का हैज मैं बाई कर लेता हूँ। 21,600 मैंने सेल किया था, 21,500 है, ये मैं बाई कर लूँगा। इसी तरह से 22,100 का कॉल ऑप्शन है, ये मैंने सेल किया है, इससे 100 पॉइंट ऊपर आके 22,200 का कॉल ऑप्शन है, ये मैं बाई कर लूँगा। तो अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। ये मेरा iron condor है, मेरा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है यहाँ पे वो है थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ का और मेरा मैक्सिमम लॉस है वो सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ का है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो नए ट्रेडर होते हैं उनके लिए सबसे अच्छी स्ट्रेटजी ये है, क्योंकि वहाँ पे देखिए Option Selling में क्या होता है, आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड होता है, अनलिमिटेड होता है। तो अनलिमिटेड रिस्क के साथ अगर आप Option Selling करते हो तो वहाँ पे गलती की गुंजाइश है वो काफ़ी कम हो जाती है। वहाँ पे आप गलती नहीं कर सकते क्योंकि एक गलती आपके लिए बहुत भारी पड़ सकती है। इस वजह से Option Selling अगर आप नेकेड करते हो तो वो आपके लिए सेफ नहीं है, क्योंकि नए ट्रेडर से ये हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यार वो गलती करेगा, क्योंकि नए ट्रेडर से गलतियां हो सकती हैं। तो गलती करने की गुंजाइश हमारे पास होनी चाहिए। अगर आप नेकेड Option Selling करते हो तो गलती करने का स्कोप नहीं है वहाँ पे। लेकिन अगर आप इस तरह से Option Selling करते हो स्ट्रेटजीज के थ्रू तो वहाँ पे आप गलतियां कर सकते हो। अब इस ट्रेड में अगर मान लीजिए आप कुछ भी नहीं कर पाते, आपको एडजस्टमेंट नहीं भी आते हैं, तो भी आपका मैक्सिमम लॉस है वो एक लोट पे सिर्फ सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ का है, उससे ज़्यादा लॉस आपको नहीं होगा। तो वर्स्ट केस सिनेरियो में भी आप सिर्फ सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ ही लूज़ करोगे, उससे ज़्यादा लॉस आपको नहीं होगा। तो हमेशा Option Selling आप स्ट्रेटजीज के थ्रू कीजिए, ठीक है। तो ये मेरी iron condor है, मेरा व्यू है कि मार्केट इसी रेंज में रहेगा, तो मैंने एक iron condor को ट्रेड किया है। मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट है वो थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ का है। अब एक एक दिन करके आगे चलते हैं और देखते हैं मार्केट किस तरह से प्ले करता है। अगले दिन, उससे अगले दिन मार्केट और थोड़ा नीचे आया। मेरा जो लोअर ब्रेक इवन है जब तक वो नहीं टूटेगा मैं कुछ नहीं करूंगा। इसी तरह से अपर ब्रेक इवन है वो नहीं टूटेगा तब तक भी मैं कुछ नहीं करूंगा।
मार्केट मेरे रेंज के अंदर ही है, लेकिन बिल्कुल एज पे खड़ा भी मार्केट ऊपर आया है। मेरा जो प्रॉफिट है वो टू फिफ्टी रुपीज़ का है एक लोट पे। यहाँ पे आपकी जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो चालीस हज़ार के आसपास होती है। तो अगर आपको चार सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है तो that means you are getting one percent on your capital deployed. तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट है वो चार सौ पचास रुपये का है, मतलब एक वीक में आपको वन परसेंट का रिटर्न यहाँ पे मिला है। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का आपको प्रॉफिट हो रहा है ऑन नाइन्थ ऑफ जैन। देखिए आपकी जो प्रॉफिटेबल रेंज है उसको मार्केट नहीं तोड़ रहा है। टेन जैन को बिल्कुल एज पे खड़ा है, लेकिन क्योंकि इस तरह की जो स्ट्रेटजीज होती है जैसे iron condor होगी, आयरन फ्लाई होगी, वहाँ पे आप वेट कर सकते हो। आपको बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं होना है कि यहाँ पे मार्केट आ गया तो अब मैं एडजस्टमेंट करूँ। आपको प्रॉफिट हो रहा है पाँच सौ रुपये का और अभी काफ़ी टाइम भी बाकी है मंथ में, आज दस जनवरी हुई है, तो यहाँ पे आप वेट कर सकते हो। ऐसा नहीं है आपको रश करना है कि मुझे अब एडजस्टमेंट करना ही है। अगले दिन देखते हैं। अगले दिन मार्केट वापस ऊपर आया है, मेरा प्रॉफिट है सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का है, सेवन हंड्रेड रुपीज़ का मुझे प्रॉफिट हो रहा है। मार्केट वापस ऊपर आ रहा है। उससे अगले दिन देखिए सोलह जनवरी हो गई है, मार्केट ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर दिया। मेरा प्रॉफिट है ये पाँच सौ रुपये का है। सेवनटीन जन को मार्केट बिल्कुल बीच में खड़ा है मेरे प्रॉफिटेबल रेंज के और मेरा प्रॉफिट है ये थाउजेंड रुपीज़ का है। तो चाहो तो आप इसको बुक भी कर सकते हो क्योंकि डिसेंट प्रॉफिट आपको हो रहा है। देखिए एक लोट आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट है। यहीं पे अगर आपने दस लोट ट्रेड किए होते तो यही प्रॉफिट आपका दस हज़ार रुपये का है। तो एक लोट पे एक हज़ार रुपये का आपको प्रॉफिट हो रहा है। अगले दिन देखते हैं। और आपको लास्ट वीक में वैसे भी नहीं जाना है, तो अब एटीन जैन को आप देखिए मार्केट में बड़ा गैप डाउन हुआ है और आपका प्रॉफिट है ये तो चार सौ रुपये का है, लेकिन ये आप देखिए यहाँ पे जो आपका ब्रेक इवन है उसको मार्केट ने तोड़ के और नीचे चला गया है। अब मार्केट ने नीचे की तरफ आपको चैलेंज कर दिया, यहाँ से और नीचे जाएगा तो आपका जो मैक्सिमम लॉस है ये सोलह सौ रुपये का है। अब देखिए एक लोट पे सोलह सौ है, अगर आप दस लोट ट्रेड कर रहे हो तो यही लॉस आपका सोलह हज़ार रुपये का है। तो इस वजह से एक लोट लेके मैं आपको समझा रहा हूँ, बाकी आपकी पोजीशन साइजिंग कितनी होनी चाहिए वो आपकी कैपिटल साइज और आपके रिस्क एपेटाइट पे डिपेंड करती है कि आप कितने लोट ट्रेड कर रहे हो। मार्केट की डेप्थ इतनी है कि आप चाहो तो सौ लोट ट्रेड कर सकते हो। मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ, जो रूल मैं आपको बता रहा हूँ ये एक लोट पे भी लागू होते हैं, ये सौ लोट पे भी लागू होते हैं। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, क्योंकि मार्केट ने मेरे ब्रेक इवन को तोड़ दिया है तो अब मैं क्या करूँगा, जिस तरफ मार्केट ने आपको चैलेंज किया है that is on the down side in this case, तो इसके अपोजिट साइड आप जाइए और वहाँ पे जो आपने हेज बाई किया है सबसे पहले तो आप उसको हटा दीजिए। जैसे ऊपर की तरफ आपने 22,100 का कॉल ऑप्शन है सेल किया है और इसका हेज आपने क्या बाई किया, 22,200 का कॉल ऑप्शन। तो ये जो कॉल ऑप्शन आपने बाई कर रखा है यहाँ पे, इसमें से आप एग्जिट ले लीजिए। ये कितने पे ट्रेड कर रहा है, सिक्सटीन रुपीज़ पे।
इसमें से आप एग्जिट ले लीजिए। Twenty two twenty two thousand two hundred का जो कॉल ऑप्शन है इसमें से एग्जिट ले लिया। अब आप देखिए नीचे की तरफ आपका जो लॉस है वो कम हो गया, जो सोलह सौ रुपये का लॉस था अब वो सात सौ साढ़े सात सौ रुपये का लॉस रह गया है। ठीक है, इससे आपको डरना नहीं है, इसको भी आप हटा सकते हो। कैसे, जो ये ऑप्शन आपने सेल कर रखा है इसको आप नीचे शिफ्ट करके इस लॉस को और कम कर सकते हो और हटा सकते हो। हालांकि ये मैं आपको अभी रेकमेंड नहीं करूंगा, अगर मार्केट और नीचे जाता है तो आप क्या कर सकते हो, ट्वेंटी टू थाउजेंड का जो कॉल ऑप्शन आपने सेल कर रखा है ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड का, इसको आप नीचे शिफ्ट कर दीजिए। जैसे आप इसको नीचे शिफ्ट करोगे आप थोड़ा और एक्स्ट्रा क्रेडिट रिसीव करोगे और उससे आपका ये जो लॉस है ये भी हट जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ हालांकि करके, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि अभी आप ये मत कीजिए, जैसे जैसे मार्केट और नीचे जाता है उसके बाद आप इसको कीजिए। बाकी आपको करना कैसे है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड का जो कॉल ऑप्शन है ये ट्रेड कर रहा है ट्वेंटी टू रुपीज़ पे, तो इसमें से मैं एग्जिट हो जाऊंगा और लेट से मैं ट्वेंटी टू थाउजेंड का ही इसको सौ पॉइंट में नीचे शिफ्ट कर देता हूँ। तो ट्वेंटी टू थाउजेंड का जो कॉल ऑप्शन है इसको मैं सेल कर देता हूँ, उसको मैंने सौ पॉइंट नीचे शिफ्ट कर दिया है। अब आप देखिए ऑन द टेस्टेड साइड जहाँ पे मार्केट ने आपको चैलेंज किया है वहाँ पे आपका लॉस है वो सिर्फ तीन सौ रुपये का रह गया है। मतलब आपका इनिशियली लॉस कितना था, सोलह सौ रुपये का। अगर मार्केट मेरी प्रॉफिटेबल रेंज में रहता तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं थी, मेरा जो प्रॉफिट है वो मुझे होता। लेकिन जब मार्केट ने मेरे ब्रेक इवन को तोड़ के नीचे जाना स्टार्ट किया तो अब मुझे वहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हो सकता था। तो उस लॉस को मैंने एडजस्टमेंट करके और सिर्फ तीन सौ रुपये का कर दिया है कि अब मुझे तीन सौ रुपये का ही लॉस होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मार्केट अगर और नीचे जाता है तो ये जो कॉल ऑप्शन है जिसको मैंने शिफ्ट किया नीचे, इसको मैं सौ पॉइंट और नीचे शिफ्ट करूंगा और ये जो लॉस है ये भी हट जाएगा। तो इस तरह से आप अपने लॉस को हटा सकते हो। तो अब अगर मार्केट नीचे कंटिन्यू करता है तो आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा। ये तीन सौ रुपये का लॉस है, इसको भी मैं हटा सकता हूँ कॉल ऑप्शन को नीचे शिफ्ट करके। और अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होता है तो आपका जो ऊपर की तरफ रिस्क है ये खुल गया, अब आपको कितना भी लॉस हो सकता है। लेकिन एक बात आप याद रखिए कि अभी एक्सपायरी होने में ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, सिर्फ एक वीक बचा है और आपको लॉस देने से पहले मार्केट को आपकी प्रॉफिटेबल रेंज से होके गुजरना पड़ेगा। मतलब आपको एग्जिट का मौका मिलेगा, एक प्रॉफिटेबल एग्जिट का मौका मिलेगा। या तो आपको लॉस नहीं होगा या आपको बड़ा लॉस होने से पहले प्रॉफिटेबल एग्जिट का मौका मिलेगा। और दूसरी बात मैं आपको ये बोलूँगा कि लास्ट वीक में मैं आपको कभी भी रेकमेंड नहीं करता हूँ कि आप, जैसे इस केस में पच्चीस जनवरी को एक्सपायरी है तो मैं आपको नहीं बोलूँगा कि आप ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी तक बैठिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लास्ट तक नहीं बैठना है, आपको लास्ट वीक में एंटर करने से पहले आपको एग्जिट हो जाना है। ज़्यादा से ज़्यादा फ्राइडे तक बैठ सकते हो, बट स्टिल मैं आपको दिखा देता हूँ अगर आप लास्ट तक जाते हो तो क्या होता है।
अगले दिन आपका प्रॉफिट है छः सौ रुपये का है, मार्केट थोड़ा ऊपर आया है। अगले दिन आपका प्रॉफिट है बारह सौ रुपये का। इसी चीज़ की मैं बात कर रहा था। देखिए मार्केट अब ऊपर आना स्टार्ट कर रहा है, यहाँ पे आपका रिस्क है वो अनडिफाइंड है और मार्केट ऊपर आ रहा है, लेकिन ऊपर यहाँ पहुँचने से पहले मार्केट को इस, ये जो एरिया है इससे होके गुजरना पड़ेगा और ये आपका मैक्सिमम प्रॉफिट का एरिया है, इसी वजह से आपका प्रॉफिट है यहाँ पे बारह सौ रुपये का है। अब अ, अगले दिन देखते हैं, अगले दिन आपका प्रॉफिट है ये ढाई हज़ार रुपये का, ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आपको यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। देखिए अगर मैं यहाँ पे होऊंगा तो कोई भी रीज़न नहीं है कि अब यहाँ पे मैं और रुकूंगा, हालांकि मैं यहाँ तक भी नहीं रुकता। इससे पिछले दिन जब बारह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा था वो लेके मैं पर्सनली मेरा बताऊँ तो मैं वहाँ पे निकल जाता, लेकिन अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेते हो और रुकते हो तो अब यहाँ से आगे इस ट्रेड को कंटिन्यू करने का कोई लॉजिक नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि आप लास्ट वीक में जा रहे हो। जब आप लास्ट वीक में एंटर करते हो तो वहाँ पे गामा रिस्क है वो ऐड हो जाता है, तो इस वजह से लास्ट वीक में आपको एंटर नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखिए आपका प्रॉफिट है ये ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ का है, बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगले दिन देखिए, अ, ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को आप देखिए, अ, दोबारा से मैं रिप्ले करता हूँ। ट्वेंटी थर्ड जनवरी को आपका प्रॉफिट है ये twenty four hundred, twenty four hundred rupees का है और मार्केट कहाँ पे है ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड पे। और अगले दिन आप देखिए मार्केट कहाँ चला गया है ट्वेंटी वन थाउजेंड टू हंड्रेड पे, पाँच सौ पॉइंट नीचे मार्केट आ गया है। और अब जो प्रॉफिट आपको, अ, ढाई हज़ार रुपये के आसपास हो रहा था वो प्रॉफिट आपका पूरा चला गया है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि लास्ट वीक में गामा रिस्क का वो ऐड हो जाता है, जो आपका प्रॉफिट है उसके आने की रेट है वो बढ़ भी सकती है और उतनी ही तेज, अ, लॉस आने की रेट भी हो सकती है। मतलब प्रॉफिट भी तेज़ी से हो सकता है, लॉस भी आपको तेज़ी से हो सकता है। और इस केस में आप देखिए जो आपका प्रॉफिट था सारा चला गया। और अगर मैं एक्सपायरी डे तक जाऊं तो यहाँ पे आप देखिए आपको आठ सौ रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। तो, अ, इस तरह से आप मैनेज कर सकते हो। लास्ट वीक में आपको एंटर नहीं करना है, दो चार दिन पहले आप ज़रूर निकल जाइए। बाकी किस तरह से आपको मैनेज करना है एक iron condor को वो मैंने आपको बताया। अगर मार्केट आपकी प्रॉफिटेबल रेंज में रहता है तब तो आपको प्रॉफिट हो ही रहा, आपको कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। लेकिन अगर मार्केट आपको चैलेंज करता है तो जिस तरफ मार्केट ने आपको चैलेंज किया है वहाँ पे आप अपने रिस्क को किस तरह से कम कर सकते हो, किस तरह से हटा सकते हो, ये मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू बताया। तो ये strategy है, ये बहुत वायबल strategy है। अब जो विक्स एनवायरनमेंट अभी चल रहा है या आगे बनेगा क्योंकि इलेक्शन है, तो यहाँ पे इस strategy को आप, अ, ट्रेड कर सकते हो। काफ़ी, अ, प्रॉफिटेबल strategy है। जैसे iron condor होगी, आयरन फ्लाई होगी, तो इनको आप ट्रेड कीजिए और कैसे आपको मैनेज करना है वो मैंने आपको बताया। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.